Hello friends, welcome back to our channel. तो आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि कुछ छात्र छात्राएं कमेंट करके पूछे थे कि हमारा ये सब्जेक्ट है, इसका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कब होगा, उसके बारे में थोड़ा सा विस्तार पूर्वक बताइए। तो इसलिए फ्रेंड्स हम आपको अच्छे से बताने वाले कि आपको अपना प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट किस तरह से देखना है, आपका कौन से दिन एग्ज़ाम होगा। तो मैंने आपको वैसे पहले भी बताया था, लेकिन कुछ छात्र छात्राएं ने अच्छे से वहाँ पर नहीं देखा होगा, इसलिए उनको समझने में प्रॉब्लम हो रहा है। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे नेम ऑफ सब्जेक्ट दिया हुआ। सबसे पहले आप अपना इसमें सब्जेक्ट खोज लीजिए, कोई भी है। तो जैसे कि हम मान लेते हैं कोई भी एक प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट है, यहाँ पे केमिस्ट्री, आपका केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया, बोटेनी हो गया, जूलॉजी हो गया, इन सब में क्या प्रैक्टिकल है। बाकी आर्ट्स में हम आपको नहीं बता सकते हैं, आर्ट्स में अच्छी तरह से हमको उतना मालूम नहीं है कौन कौन सा प्रैक्टिकल का विषय है। तो जिन स्टूडेंट को मालूम है वो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता दें। उसके बाद यहाँ पे अगर मान लीजिए आपका कोई भी, मान लीजिए हम केमिस्ट्री का ले लेते हैं, तो केमिस्ट्री आपको कहाँ पर है, ग्रुप डी में। तो आपको यहाँ पे नीचे में देख लेना है ग्रुप डी में paper 8 कहाँ लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रुप डी paper 8 लिखा हुआ इधर। तो आपका एग्ज़ाम होगा 27 सितंबर को, सेकेंड सीटिंग 2 से 5, और ये आपका टोटली प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा। और अगर हम बात करें पेपर 5 6 7 का, तो ग्रुप डी का यहाँ पे हम देख सकते हैं पेपर 6 है ये, और आपका 5 6 7 होगा 70 70 70 मार्क्स का। उसके बाद आपका ये paper 8 आपका 100 नंबर का प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा, और इसका जानकारी आपको कॉलेज से प्राप्त होगा कि इसका एग्ज़ाम कॉलेज में लिया जाएगा या आपका दूसरे सेंटर जहाँ पे आपका ये वाला पड़ा यहाँ पे लिया जाएगा। तो ये तय नहीं होता है कि यहाँ पे सेंटर में ही आपका एग्ज़ाम लिया जाए paper 8 का, कभी-कभी कॉलेज में भी ले लिया जाता है। तो ये आपको बाद में अपने मालूम पता लग जाएगा paper 8 से संबंधित, तो आप अपने कॉलेज में कॉन्टैक्ट करके भी पूछ सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें इसी तरह से आपको फिजिक्स का देखना है कौन सा आपके ग्रुप में आता है। उसके बाद जो भी आपका आर्ट्स का विषय में अगर आएगा तो वो आपको देख लेना है। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आपको देख लेना जैसे कि, और उसके बाद ये तो हो गया प्रैक्टिकल का। उसमें बाद हम आपको जीएस का भी बताए थे, जीएस का तो वैसे आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो इसमें आप देख सकते हैं 29 सितंबर को जीएस फर्स्ट सिटिंग में कौन बच्चों का एग्ज़ाम होगा, ग्रुप ए बी सी और साइंस और कॉमर्स का, यानी कि अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हैं, कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं और आपका ग्रुप ए बी सी में कोई भी आपका सब्जेक्ट आ रहा है तो मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे है group A, group B, group C, और यहाँ पे साइंस और कॉमर्स का, ओनली साइंस और कॉमर्स, जिनका आर्ट्स वाला विषय उनका एग्ज़ाम नहीं होगा, जैसे हिस्ट्री हो गया, ये हो गया, तो इन सब का एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। ओनली साइंस एंड कॉमर्स का एग्ज़ाम होगा फर्स्ट सीटिंग में, और ग्रुप ए बी सी के अंदर आने चाहिए। अगर आप ग्रुप डी में है साइंस तो आपका एग्ज़ाम नहीं होगा, ए बी सी तक होगा। उसके बाद साइंस का यहाँ पे D E F group all general course का जो स्टूडेंट होंगे वो देंगे और ऑनर्स का यहाँ पे देंगे डी ई एफ़ और यहाँ पे साइंस और कॉमर्स के स्टूडेंट देंगे डी ई एफ़ ग्रुप के। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे तीस सितंबर को फ़र्स्ट सीटिंग में है ग्रुप ए और बी और ये है आर्ट्स के स्टूडेंट। और उसके बाद वैसे ही आपको सबसे पहले तो आपको अपना ग्रुप पता होना चाहिए, उसके बाद सेकंड सीटिंग में सी और डी ये भी आर्ट्स के स्टूडेंट, क्योंकि आर्ट्स वाले छात्र छात्राएँ ज़्यादा होता है, इस कारण यहाँ पे दो सिटी में इनका एग्ज़ाम लिया जाता है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे तीसरा सीटिंग भी चला गया ऑनर्स का ग्रुप ई और एफ़, ये आपका फ़र्स्ट सिटी में और एग्ज़ाम समाप्त हो जाएगा आपका। तो एग्ज़ाम के लिए सभी को बेस्ट ऑफ़ लक फ्रेंड्स, और आपको वी वी आई क्वेश्चन सब मैंने प्लेलिस्ट में बना दिए, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ अब आपको डाउट नहीं होना चाहिए paper 8 से रिलेटेड। तो मैंने बता दिया आपको paper 8 आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम, बाकी थ्योरी आपका सेवेंटी सेवेंटी मार्क्स का होगा और थर्टी मार्क्स का उसमें प्रैक्टिकल ऐड होगा। तो आप अपने कॉलेज से यहाँ पे पूछ सकते हैं paper 8 के बारे में कि आपका एग्ज़ाम सेंटर में होगा या अपने अपने कॉलेज में होगा। तो अब तो कोई फ्रेंड्स आपको डाउट नहीं होना चाहिए, अगर फिर भी कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। Thanks for watching this video.